नमस्कार दोस्तों भारत एक सोच देख रहे हैं आप दोस्तों ओडिसा में राहूल गांधी भारत जोडो नया यात्रा निकाल रहे थे और उस वक्त उन्होंने प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोधी पर बड़ा हमला किया है क्या है वो हम आपको बताने जा रहे हैं और इस पू प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोधी की जाती को लेकर निशाना साधा और कहा कि प्यम मोधी अन्य पिछड़ा वर्ग यानि की OBC समुदाय से नहीं आते हैं राहूल ने कहा कि प्यम का जर्म सामान वर्ग में हुआ यानि वो जनरल कैटेगरी के हैं ऐसा उन्होंने क्यों कहा दोस्तों दरसल प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोधी ने संसद में खुद को सबसे बड़ा OBC बताया था ये सदन में अभी एक दिन पहले प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोधी कि कॉंग्रेस पार्टी और यूपिय सरकार ने OBC के साथ कभी ल्याय नहीं किया है तो दोस्तों उसके बाद जब ओडिशा के जार सुगुडा में लोगों को संबोदित कर रहे थे राहूल गांदी उस वक्त उन्होंने क्या कहा एक एक करके वो हम आपको बयान सुनाते हैं और प्रधान मंतुरी नारेंद्र मोदी पर रहूल गांदी ने बड़ा हमला किया है अखले शादों ने कैसे रहूल गांदी का सपोर्ट किया है यह भी हम आगो आगे बताएंगे लेकिन पहले रहूल गांदी के बयान की चर्चा कर लेते हैं रहूल गांदी ने कहा कि जब भी कोई भाजपा कारे करता आपके पास आए तो उसे एक बात बताएं कि हमारे प्रधान मंतुरी ने पूरे देश से जूट बोला है राहूल गांदी ने कहा कि कांग्रेस सांसद राहूल गांदी का कहना है कि पीम मोदी का जन्म OBC वर्ग में नहीं हुआ था और गुजरात की तेली जाती में पैदा हुए थे ये बात कही गई है राहूल गांदी की तरफ से उन्होंने कहा कि उनका जन्म OBC वर्ग में नहीं तो ये बात कही कई है राहूल गान्धी की तरफ से दोस्तों टूस्तों तो राहूल गान्धी ने कगा कि सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि नरेंडर मोदी GUBC पैदा नहीं ते फिर से सुनो नरेंडर नरेंद्र मोदी गुजरात की तेरी काश में पैदा हुए थे आप सब लोगों को भयंकर बेवकूप बनाया गया है और बेवकूप बनाया जा रहा है इस समुदाय को बीजेपी ने साल 2000 में OBC बनाया था सुनिए राहुल गांदी का बयान नरेंद्र मोदी जी OBC नहीं पैदा हुए थे राहुल गांदी यही नहीं रुके दोस्तों उन्होंने कहा कि पिया मोदी जनरल काश में पैदा हुए और पूरे दुनिया में जूट बोल रहे हैं कि वो OBC पैदा हुए हैं दोस्तों एक तरफ राहुल गांदी ने यहां पर OBC को लेकर एक नहीं बहत शेर्दी प्रदान मंतरी की जाती को लेकर एक नहीं बहत शेर्दी तो उसके बाद उत्तर प्रदेश के डेपड़ी सीम केश्व प्रसाद मौरिया भी सामने आ गए और उन्होंने सोशल साइट ए अब राहुल गांदी के इस बयान पर समाजवादी पार्टी के मुख्या अकले शादों ने क्या कहा दोस्तों वो भी सुनिये उन्होंने राहुल गांदी का सपोर्ट किया है उनका कहना था कि कॉंग्रेस के नेता ने क्या कहा मैं उस पर बात नहीं करना चाहता लेकिन मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि कुछ लोग सिर्फ सर्टिफिकेट से पिछड़े होते हैं जन्म से नहीं यह बात अखले इशादों की तरफ से कही गई है तो दोस्तों एक नई बहुत शुड़ी हुई है कि प्रधान मंतरी सदन में खुद को ओबीसी कहते हैं कहते हैं कि वह समा राहूल गांदी कहते हैं कि नहीं गुजरात में गुजरात सरकार ने साल 2000 में उनको ये तपका दिया था वो जन्म से जनरल कैटिगरी के हैं जनरल जाती के हैं सामान इवर्ग से आते हैं लेकिन बाद में सरकार ने गुजरात में साल 2000 में उस जाती को ओबीसी जाती में डा दिया था अकलेश शादो कहते हैं कि यहां कुछ लोग सर्टिफिकेट से पिछड़े होते हैं लेकिन जन्म से नहीं होते हैं तो राउल गांदी और अकलेश शादो दोनों प्रधान मंतरी नरेंदर मुदी की जाती को लेकर बहुत ज्यादा यहां पर मुखर दिखाई दे रहे हैं बहुत ज्यादा एग्रेसिव दिखाई दे रहे हैं बहुत शुक्रिया दोस्तों